जय इन्द वंदे मात्रम दोस्तों मैं आपका आर्मी इस्टेड़ी लाइफ क्लासेज में सुवागत करता हूँ आज आपको मैं बता दू पीछला पेपर लगाता 27 या 28 तारिक का वो पेपर लेक्शे आ गया हूँ आज पीछला पेपर लगाता मैं इसका अब में उसमें से आ पर कैसे आया था ठीक है मेरे बढ़ने की कोई आसकता नहीं है बहुती आसान आया था थोड़ा सा घुमाया वदजब की आसान था आपको डरने की बिलकुल भी आउस्ता नहीं है आप देखना परसनों की देखते ही धुआ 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 घर दोगे मैस को भगा भगा के पजाओ रेडी ठीक है आपकी स्क्रीन पर पहला क्यूसन पहला क्यूसन किसका आरखा देखो पहला क्यूसन आपका आरखा है 40 किलो मिटर परती घंटे की गती से चलने वाली एक ट्रेल अपने गंतवे स्तान पर समय से पहले पहुँच जाती है ठीक है समय पर पहुँच जा दी जाए तो उसे दूरी तै कहने में 15 मिंट ज्यादा लगते हैं तो कुल दूरी ग्यात कीजिए तो इदी आपको इदी ऐसा प्रसंद पड़ा हुआ आपका पड़ा हुआ है जहां पर भी आप पड़े होगे तो आपके सर ने तो बताया ही होगा क्या बताया होगा कि दूरी बराबर क्या होता है चालो का गुणनफल बटे बोलोगे हां सर ये थोड़ा थोड़ा थो पड़ा हुआ है बटे चालो का अंतर चालो का अंतर और इंटू आप बोलोगे सर समय का अंतर जी गुरू जी समय का ठीक है तो बताओ पहली चाल कितनी है मेरे भाई पहली चाल आपकी कितनी है 40 km परती घंटा तो लिख दीजे मेरे भाई 40 इंटू दूसरी कितनी है 35 है 35 है दोनों का अंतर कितने का है दोनों का अंतर 5 का है और समय क्या दे रखा मेरे भाई आपको समय का अंतर दे रखा है 15 मिन तो मैंने 15 minutes लिग दिया लेकिन मेरे भाई एक चीज का ज्यान रखना किस चीज का ज्यान रखोगे सर ये kilometer परती घंटे में है और ये minute में है तो minute को भी किसमें बदलना पड़ेगा घंटे में बदलना पड़ेगा मेरे भाई आप बोलोगे जी गुरूजी आप कैंसल कर दीज कितने आने वाला है सतर किलोमेटर 15.60 गरोगे 10,57, पहनते तो आप बोलोगे कि सर हमारा अनसर किया आने वाला है यह अनसर आने वाला है आप बोलोगे आसर यह आपको PDF इसकी PDF भी मिल जाएगी सोलूसन की भी और रील पेपर की PDF भी आपको पर टेलिगराम पर मिल जाएगी घबराने की कोई आउसकता नहीं है ठीक है अगला किशन आपकी स्क्रीन पर इस परसंद के बारे में कल भी मैंने बोला था कि मेरे पांस जितने पेपर हैं उसमें एमडी एच डबलू का तो हर पेपर में परसंद पूछा हुआ है तो ढंक से रटा मारके जाना वहीं एमडी एच डबलू को तो ठीक है आप बोलो ध्यान से सुनों ठीक है पांच व्यक्ति अगर एक काम को बारा दिन में पूरा करते हैं म ऍअब इसके बाद में पूछा क्या है छै व्यक्ति कितने दिन में करेंगे शै इंटू कितने दिन में करेंगे नहीं पता गुरूजी ठीक है तो कैंसेल करके निकाल लीजिए कोई तकलीफ वाली बात नहीं है छै दूनी 12 और पांच दूनी 10 दी ओप्सें आपका क्रेक्ट हो जाएगा दी अब दो काट अब था बहुत ही आसान पेपर आप बोल रहे हो टफ आया हाँ एक दो किसन आ सकते हैं वो तो फिर सेलेक्शन पर टेक करेंगे ठीक है बोलोगे तीन नंबर किसन आपसे पूछा गया है क्या देखो यहां पर लिखा हुआ नहीं है मैं लिख देत ठीक है इसको बदलना बदल के बटाओ बहुत कितना आने वाला ठीक है जल्ड़ी कि जीए कि आने वाला छ ही दो बटे-पांच को लिखाओ आने था मैंने लिख दिया च्हह इंस सही-दो बटे-पांच को विन Ignais 5 बंद में बदलिये बोलोगे सर अरे सर ये तो कितना असा देखो हो जाएगा कोई तकली वाली बात नहीं ठीक है आगे देखो अगला कुछन चान नंबर एक वर्गाकार भगीचे का परिमाप एक वर्गाकार भगीचे का परिमाप क्या होगा अगर उसका छेतरफल चपन पचीस स्क्वाइर मिटर है चपन पचीस स्क्वाइर मिटर है मेरे भाई ये पूछ लिया तो आपको पहले से पता होगा कि सर जी वर्ग का छेतरफल क्या होता है वर्ग का छेतरफल सर जी भुजा इसक्वाइर होता है क्या होता है भुजा इसक्वाइर तो मेरे भाई आप ये देखना सबसे पहले क्या क सर कितना है 56 तो लिख दीजिए 56 बोलोगे जी गुरुजी यहाँ पर क्या जाएगा भुजा इसक्वाइर बोलोगे यस सर कोई तकलीफ नहीं है तो जब भी मेरे भाई इसक्वाइर हटा होगे अंडरूट लग जाएगा तो मेरे भाई भुजा का मान कितना आएगा को फोर्मूला कि होता है मेरे भाई परीय मापका जो फोर्मूला होता है न वives 4 into भूजा होता है तो बोलोगे सर 4 into भूजा तो 4 into 15 तो पिछेत्तर धुना देड़्सव तेड़्सो दुना 300 आपका जो करेक्ट अंसर होने वाला भाई वह क्या होने वालाs बी ओउप्सिन अ देखिये जल्दी क्या नहीं वाला पाँच नंबर का, राम एक समाचार पत्तर 0.50 पर लेता है, तो जनवरी महीने के लिए उसे कितने पैसे देने होंगे, इसका मतलिए यह वहाँ है, कि 0.50, 0.50 पैसे लेता है, ना ये, ये रुपया लेता है, मालो, क्या लेता है, मुलो, र जनवरी माह में कितने दिन होता है सर जी जनवरी में 31 दिन होता है जनवरी में कितने दिन होता है 31 तो एक दिन का पेमेंट 0.5 है तो 31 दिन का कितना पेमेंट होगा भाई आप बोलोगे जी गुरुजी गुणा करवादो एक ती पंज एक सो पच्पन 15.50 होगा बोलोगे जी ग चलिए मेरे भाई ठीक है देखो अगला क्यूशन ये क्यूशन अधी आपके टीचर्स ने पढ़ाया होगा पूरी डिटेल्स तो मैं आप नहीं दे पाऊंगा क्योंकि भोज्यादा टाइम लगेगा फूरी डिटेल्स तो मैं नहीं दे पाऊंगा लेकिन मैं आपको बात बता हमको बता दोगा की कैसे होता है फिलाल आपको याद रखना है कि विचलन का बीजी अगनित योग होता है, क्योंगे इनके जब हम माते से विचलन के और जाएंगे, विचलन के और जाएंगे तो कुछ पोजीटिव होता है, कुछ नेगिटिव होता है, जितना पोजीटिव होगा, उतना ही नेगिटिव होता है, इसलिए इसका क्या होता है जीरो होता है ठीक है मेरे भई, आगे चलिए अगला किसन आपकी स्क्रेन पर आचुका है ठीक है देखो जल्दी कीजिए दो, तीन, पांच, नो, सत्रा, तेटीस, पैसर्ट का अगला पद ग्याद करना है, कौन सा पद करना है अगला पद कीजिए मेरे भाई, जल्दी कीजिए तब तक मैं पर्सन लिख लेता हूँ ठीक है गुरुजी अच्छी बात है दो तीन पांच नो सत्रा तेटीस और पैसेट भाई साब अगला पद बताना अगला सीरीज का परसन है आप टप बता रहे हो अरे यह किस चीज का टफ है देखो बोलोगे सर कितना ज जोड़ा दो कितना जोड़ा च्यार कितना जोड़ा आठ कितना जोड़ा गुरुजी शोलगा गुरुजी एप गुतना जोड़ा मेरे बाई 32 जोड़धिया घव एक का दुगना दो एक डुगना न ह CONTraaрос Such की जोड़ेंगे लिभ जोन से उनन जोड़ह कैसेका बातीतना चलिए सबसे प्यारा और सबसे अच्छा परसन और मैं लगबग मुझे पता है कि इसका बहुत सारे बच्चे गलत अनसर भी देंगे उमीद है मुझे यह आपके पिछले पेपर का पूछा हुआ परसन ही है ठीक है पूछा यह है कि X गुणा के X और Y का LCM बताना है किसका X का और Y का LCM बताना है जहां यदि यह जान नहीं देता तो फिर कुछ अंदाज ही अलग होता जहां Y Y जो है X का गुणाजी मतलब Y है ना Y वो X का गुणाजा है जिसमा आपसे पूछ लों जिसमा आपसे पूछ लोंग के गुनजी क्या है इसी परकार ध्यान रखना कि यह जो है या यह ना वाई है वो किसका गुनजी गुरुची X का गुनज है, मतलब किसका गुनज है, बोलोगे सर, यह X का गुनज है, मतलब यह Y है ना Y, Y कितना वोलोगे सर, X का गुनज है, तो यह है ना, यह X के बराबर भी हो सकता है, और यह कहना, यह Y है ना, यह बड़ा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, तो यदि आपको यह Y, X, और किसका Y का, आपको क्या निकालना, LCM निकालना है, तो आप बोलोगे, कि सर यहां से निकालना, तो यह Y है ना, Y, किसका गुणज है, यह X का गुणज है, तो मेरे भाई इसका LCM आने वाला है ना, वो Y आपका LCM आने वाला है, क्या आने वाला है, Y LCM, कैसे समझे ना, जिसे मैं माल लूँ ए एक्स को आठ माल लेता हूँ एक्स को क्या माल लूँ आठ माल लूँ तो वाई का मान क्या होगा फिर आठ का गुणज लेना पड़ेगा तो आठ का गुणज लोगे तो गुरी यह तो आठ लेना पड़ेगा यह फिर 16 ने लना पड़ेगा यह 32 लेना ईए पढ़ेगा आप बोलोगे है सर तो इस परकार से घ्यान रखना इस परकार से रिखना है यह इना यह तो आप बोलोगे सर इस पर करने वाला है य पर dipand करने वाला है पर क्लाँ क्या हो influences का LCM हो जाएगा, यह ध्यान रखना है, ठीक है, आगे चलता है, देखो, लो नंबर किसन देखना, दो और सो के बीच, तीन से विभाज है, सभी पूर्णांक, विसम संख्याओं का क्या हो योग होगा, पूर्णांक, विसम संख्याओं का योग चाहिए हमें, हमें किसका चाह यह विसम पूर्णांकों का योग चाहिए, तो ध्यान से सुनने की कोशिस का ना सबसे पहले, ठीक है, बात यहां से यहां से आती है, कि सर तीन के गुणज इसके बीच में कौन कौन से है, सर जी तीन से स्टार्ट होता है, तीन से, बिलकुल तीन से स्टार्ट होता है, सर इ लेना पड़ेगा इसी प्रकार यह प्रोसेज कहा तक चलेगी यह प्रोसेज कहा तक चलेगी यह प्रोसेज कहा तक चलेगी मेरे भाई यह प्रोसेज कहा तक चलेगी निन्यानवे तक चलेगी कहा तक चलेगी निन्यानवे तक चलेगी जी गुरुजी निन्यानवे तक चलेग तो अब मेरे भाई इनका योग चीए, तो योग का फूर्मूला क्या होता है, योग का फूर्मूला होता है, N into average, N into ओस्त लगा लो मेरे भाई, N into क्या लगा लो, ओस्त, बोलोगे जी सर, अभी मैंने आपको थोड़े दिन पहले बताया था, कि सर, N, N क्या पदो की संक्या, तो ये पदो की संक्या कितनी आएगी, ये ध्यान रखना है, ये टोटल पदो की संक्या आएगी, 17, ये पदो की संक्या कितनी आएगी, 17 आएगी, उस सद की निकालेंगे, first and last का योग करके दोका भाग दे दो first and last का योग करके दोका भाग दे दो तो भोलोगे सर 17 into तो 102, 102 में आप दोका भाग देगो तो कितना आएगा 51 आएगा और जैसे ही गुणा करोगे तो कितना आएगा मेरे भाई 60, 667 हमारा correct answer हो जाएगा 667 हमारा क्या हो जाएगा मेरे भाई correct answer हो जाएगा तो आप आसानी से कर सकते थे मैंने आपको उसत में बता रखा है और ये मैं जब number system का आगे का part पड़ाऊँगा तब अच्छे से clear हो जाएगा कोई तकलिफ वाली बात है नहीं है ठीकर? आगे देखो दस नमबर क्यूसन हमसे क्या पूछा गया है दस नमबर क्यूसन ये पूछा गया हमसे क्या कि सुनना ये एक क्या है ये एक हमारा दिवगात समी करन है ये एक हमारा क्या है दिवगात समी करन है इसकी वरगमूल है ना इसकी वरगमूल एक दूसरे के पारस्प्री की व्यतुकरम है व्यतुकरम का मतला रेसी प्रोकल क्या है मेरे भाई रेसी प्रोकल धान से समझने की कोशिश करना क्या बात है देखो यहां से एक देखो एक मूल मैं एक मूल माल लू जैसे माल लू एक मूल मैं क्या माल लू एलफा मान लेता हूँ, तो दूसरा मुल क्या होगा, बोलोगे सर इसका उल्टा, व्यत्युगरम का मतलब क्या होता है, उल्टा, एक बटा क्या होगा, एलफा होगा, बोलोगे जी सर, तो मुझे तो किसका मान चीए, मुझे तो यहां से पी का मान चीए, किसका मान चीए, जड़ी आपका दिवगात समिकन पढ़ा हुआ है, तो उसमें ध्यान रखने एक सिस्टम होता है, क्या? कि ध्यान से सुनने की कोसिस करना, कभी आपने सेने बताया होगा, कि मुलो का गुनन फल, है कि मुलो का गुनन फल किसके बराबर होता है? द्यान रखना ये होता है C बटा A के बराबर होता है ये कैसे सर सीर ये A क्या है तो द्यान रखना A तो X स्क्वाइर के गुणज में बोला जाता है जैसे मैं लिकूँ A X स्क्वाइर प्लस B X प्लस C ये एक दिवगात समीकरन होता है X square के गुणा में होता है उसको A बोलते है और X के गुणा में होता है उसको B बोलते है लास्ट में बच गया उसको C बोलते है जी गुरुजी तो अब यहां से दान से सुनने की कोशिस करना सबसे पहले मुलों का गुणन फल एक मेंने alpha माना एक बटा alpha हो जाएगा तो गुणा करो गुरुजी इनको alpha into एक बटा alpha गुरुजी C कितना है C मेरे भाई यहां पे कितना 2 है बोलोगे जी गुरुजी आप बोलोगे Sir इसमें से A कितना है A हमारा P है बोलोगे जी गुरुजी तो आप आप क्या करोगे बोलोगे Sir P alpha से alpha कट जाएगा और वजर गुणा करोगे तो मेरे भाई P बराबर कितना आजाएगा 2 P बराबर कितना आजाएगा 2 तो कौन सा option correct है C option हमारा correct हो जाएगा इसका जिन भाईों का दिवगात समिकरन अच्छे से किया हुआ तो वो कर सकता है जिनका दिवगात समिकरन नहीं पढ़ा हुआ तो हम बहुत जल्द ही आपको दिवगात समिकरन पढ़ाने वाले हैं ठीक है उसमें आपको एक एक चीजे बता दी जाएगी कैसे होता है क्या होता है ठीक है चलो आगे चलता है 11 नमबर किशन देखना एक प्रिक्षया में विदार्थियों को 40% अंक चाहिए सबी प्रसनों के अंक बराबर है एक विदार्थी ने 15 स्वाल हल करके 10 का सही उतर दिया तो कुल कितने प्रसन है तो ये इसका मतलब ये हुआ कि बात यहां से निकलती है कि सर क्या कि इसने 15 स्वाल किये तो 15 से मतलब नहीं है लेकिन इसने 10 सही किये ना इसी में क्या हो गया पास हो गया 10 सही करते ही क्या हो गया ऐसे मानना है प्रसन में कुछ कहा नहीं गया लेकिन कहना चीए था उसको कि 10 में वो पास हो जाता है लेकिन इसके बार में ऐसा कुछ कहां नहीं गया है, तो आपको यही मान के चलना है, कि सर 10 रही उतर दिया, 10 परसन करते हूँ वो पास हो जाएगा, वैसे पास मार्किंग के लिए कितने परसन्ट चीयें, वैसे पास मार्किंग के लिए 40 परसन्ट चीयें, और वेसे कितने क्यूशनों में पास हो जाएगा वेसे मेरे भाई 10 क्यूशनों में पास हो जाएगा कितने क्यूशनों में पास हो जाएगा 10 में पास हो जाएगा तो एक बराब निकालोगे तो कितना आएगा 10 बटे 40 इंटू कितना आजाएगा तो गुरु जैसे ही सोल करोगे कितना आएगा 25 क्यूशन तो मेरे भाई कौन सा ओप्सन करेक्ट हो जाएगा D option हमारा करेक्ट हो जाएगा 25 क्यूशन करते ही वो क्या हो जाएगा पास तो पास मार्किंग लिख दो 40% इधर 10 क्यूशन करते ही पास हो जाएगा तो 10 लिख दो आपका आगे का प्रसंद क्या हो जाएगा तो जोल हो जाएगा ठीक है बोलोगे हाँ ठीक है कोई तकली वाली बात नहीं है आप आप कर सकते हो आसानी से कोई बड़ी बात यह आप नहीं है आगे चलते हैं देखो अब सुनना क्या बात आती है बात ही आती है सर इसका एड करना है क्या करना है जोड़ना है तो जोड़ दीजिए मेरे बाई जल्दी से जिनको जोड़ना दिक्कत आ रही हो वो देख लिजी 2.81 ठीक है फिर कितना है 0.002 बोलोगे जी गुरू जी ठीक है आगे 0.01 इसको जोड दीजिए 2 का 2, 1 के पितना हो जाएगा 2, 8 का 8 बोलोगे शिर पोइंट 2 तो कौन सा ओप्षण करेक्ट आरा है हमारा C ओप्षण हमारा क्यारा क्रेक्ट आरा C ओप्षण क्यारा मिरे बाई क्रेक्टारा बिलकुल आसानी से कवर कर सकते हो कोई प्रोब्लम वाली बात है नही होगी ठीक है भडी आगे चलते हैं देखो तेरा नंबर है नäreल देखो द्यान से सुनना एक मा आपको बात बता दू द्यान चैङ कितनी घात लगा के पूछे स्वाइरो. प्लस एक बटा एकस की घात हैं, कितनी भी घात लगाके आपसे पूचे, तो answer इसका क्या होने वाला है, मेरे बाई, दोई होने वाला है, answer क्या होने वाला, दोई सीधा सीधा प्रसंथा, कि एकस प्लस एक बटा एकस बराबर दो दे दे, यह दो fix होना चाहिए यहाँ पर, यह दो दे दे और X की घात कुछ भी दे दे X की घात कुछ भी दे दे उसका मान दो होता है मैंने कहा है याँ पर दो दे रखा दिश्ची से कोई फ्रक नहीं पड़ेगा हमारा answer क्या हो जाएगा धो पर 2 कर ले ना मेरे ब कितनी खुरसी यह दो टीक है हाँ, न आका मुल्य कितना है 35 अब आप बोलोगे यहां से क्या कि 3 टेबल 2 खुर्षियां मतलब 3 टेबल और 2 खुर्षियां मतलब 3 टेबल प्लेस 2 खुर्षियां का मुल्ले कितना भाई साब 4000 है कितना है 4000 है बोलोगे जी गुरू जी 4000 तो एक खुर्षिर नहीं है. ठीक है. एक एक है पूचया. एक टेबल होगी, एक चेर होगी, इनका मुल्ले कितना मेरे भाई 1500 है, इनका मुल्ले कितना है जी 1500, कर सकते हैं इसे कोई तकलिफ वाली बात नहीं है, ठीक है, आगे चलता है, यह आपका 15 नमबर का क्यूशन किस से रिलेटेड आया है, यह मेरे भाई आपका जो परसन आया है, यह लाभानी से रिलेटेड आया अभी दो दिन पहले मैंने आपको प्रक्टिस करवाई थी क्या देखो अंकी एक तो लिखलो करे मुल्य एक तो लिखलो करे एक क्या लिखलो विक्र है ठीक है एक क्या लिखलो अंकित लिखलो गुजी ठीक है तो आप ये बताओ सबसे पहले कि एक व्यापारी को अंकित मुल् वाना उल्टा तो बोलोगे सर क्या हो जाएगा 8090 हो जाएगा जीरो से जीरो कर जाएगा कितना जाएगा भाई बता दो ड़का है यही हमारा correct answer हो जाएगा कोई तकली वाली बात है नहीं होगी ठीक है आगे चलते है आपका reasoning का question आया था reasoning का धुआ धुआ करते विछ लना है देखो समझिए हमें क्या बताना है देगे सब्दों को अंग्रेजी वरनमाला के करम में विवस्तित कर बताई कि कौन सा सब्द अंतिम दूसरे करम में आएगा अंतिम से दूसरे में आएगा तो आप यह देखो पहले नंबर पर कोन आएगा देखो सी सी बी सी सी पहले नंबर पर कोन आएगा गुरुजी यह तो पहले नंबर पर आएगा मालब पहले नंबर पर कोन आएगा बोस आएगा ठीक है कोई दिक्कत नहीं अब आई यह तो काम खता मिसका तो अब सी पे चेक करो तो सी से नहीं डिसा तो नियुक्त करना है तो तो उससे तो डिसाइड नहीं कर सकते हैं से से थिसे भी आप बोलो गए हां सर यहां से डिसाइड कर सकते हैं यहां से को अटा दों इस्के बाद में कौन आएगा गुरुजी वो आएगा कौन ट्रेस्ट ठीक है बो लोगे जी तो last से बताना है, तो ये तो पहला नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर, छोता नंबर, पाँच्वा नंबर, ले项 लोगेuser कोई तकलिफ वाली बात हैं, संहां नहीं है। आगे देखो, इससे बतारा नमबर पर क्या आएगा, 18 smart करना है, कि 18 नमबर पर क्या आने वाला है? भूलो सर्, दौर के कहा रक्हां डी को ऑपको देर्खा A इसके बादम देर्खा B इसके बादम देर्खा D और इसके जगह हमसे अगला पदिया होता है इसका hea loyalty भी आपटान से सुनना नमबर डाल लो इसका नमबर एक होता है इसका ही बर में किना जोड़ है इसमें एक जोड़ा सार्य होगा में यहां पर कितना जोड़ा होगा नहीं पतऽ है मेरे भाई सर आगे यह तो हो गया कोई तकलिफ वाली बात नहीं है लेकिन सर यहां से मुझे चेक करना है यहां से कितना जोड़ा होगा नहीं पता लेकिन यहां से मुझे पता है कितना जोड़ा है इसने पांच जोड़ा है तो मेरे भाई यहां पर एक जोड़ा होगा यहां पर दो कूर्ड दूँं तो किया जाएगा आज आएगा तो भोलो घे सर जी हमारा करेक्ट रोज हैगा सी तो पहले एक जोड़ रहा फिर दो जोड़ था फिर तीन जोड़ रहा फिर चार जोड़ पाँच जोड़ रहा है यही बात थी मेरे भाई यही दिगें आगे चलते हैं अगया पहासा में आने वाला भाई साभ पहर तो ऐसा ही आने वाला है टीक है इसको क्या लिखा जाता है इसको लिखा जाता है Z, V, Z, Z, D लिखा जाता है और हमसे पूछा किसका है हमसे पूछा मेरे भाई Friend का F, R, I, E, N, D का हमसे पूछा है गुरुजी चलो देखिए मेरे भाई ठीक है अब यहां से देखो इसमें से देखो एक क्या कर दिया है एक बीग देखो एससे पहले कोन आता है गुरू एससे पहले जेड आता है तो यहां पर इसने एक डिक्रीज किया ठीक है W से पहले कोन आता है, V आता है, A से पहले कोन आता है, Z आता है, K से पहले कोन आता है, J आता है, E से पहले कोन आता है, D, मला एक एक माइनस कर रहा है, एक एक माइनस ठीक है, भोलोगे सर इससे पहले कोन आएगा, F से पहले E आ जाएगा ना, E F, इससे पहले कोन आएगा, सर ज M N आता है, D से पहले कोन आएगा, उरुजी C आएगा, तो ऐसा option किसे में आ रहा है, E Q, E Q, H D, M C, कौन सा option correct है भाई, D option हमारा क्या हो जाएगा, correct हो जाएगा, यही बात थी मेरे भाई, कोई जड़ा difficult वाली बाते नहीं थी, यह आपका HW है, और HW है, इसी के साथ आपको क् काम भी करना है, क्या काम करना है, इसका जो आपका answer आया, उसके विचार भी आपको लिखने है, विचार भी आपको लिखने है, तो आप बोलोगे हाँ sir, तो यह आपका पिछला paper था, जो March में हुआ था, March का paper में ने आपके screen पर रग दिया है, आप खुद तै कर सकते हो, कि इतनी तियारी बागई कितनी करनी हैं 19 दिन बचे हमारें पास्स तो तो आप जीजान से मेहनत करते हैँ कोई तक्लिप्क नी सलेक्षन हमारा शयोर होगा ठीक सठीट नोट एं से इमस्कर Thomas हुए हुए चा असिरी esse उसकर आते रहिए, जी जान से महनत करते रहिए, जहिन, वंदे मात्रा मेरे फोजी भायों.